नमस्कार दोस्तों, मैंने वादा किया था कि जब किसान अंदोलन का पूरा भांडा फूट जाएगा, जैसे शाहिन बाग का फूटा था, तो मैं आप लोगों से इस बारे में बात करूँ, क्योंकि इन पिछले 10-12 दिनों में जिस तरह की emotional mental lynching, online lynching मैंने फेस की है, rape death threats मैंने तो ये मेरा हक बनता है, कि मैं इस देश ते कुछ सवाल करूँ, अब जो प्रदान मंतरी जी ने किसी आशेंका की कोई गुंजाईश ही नहीं छोड़ी है, तो ये बात तो जाहिर है कि ये politically motivated था, ये पुरान दोलन, और कही नहीं इसमें आतंकियों ने भी हिस्सा लेना जाते हैं, उनको पुरा देश है, अउनाचल प्रदेश से, महराष्टर से, दिल्ली से, हिमाचल सब उनका है, तो उनको एक छोटा सा टुकडा नहीं चाहिए, वो देश प्रेमी है सब, लेकिन मैं उन से पूछना चाती हूं देशवासियों से, मुझे आतंकियों से शिकाय जी वो पढ़ नहीं सकती, कुछ नहीं, लेकिन फिर भी अपनी नागरित्ता बचाने के लिए अंदूलन कर रही है, एक पंजाब में दादी मुझे तिक गंदी भदी गालियां दे रही है, अपनी जमीन बचाने के कोशिश कर रही है, सरकार से, क्या हो रहा है इस देश में दोस्तों हम लोग अपने आपको इतना वनरूबल कैसे कर देते हैं, इन आतंकियों के लिए, इन विदेशी शक्तियों के लिए, मुझे आप लोगों से शिकायत है, और मुझे ये शिकायत है, कि मुझे हर दिन अपनी इंटेंशन बतानी पड़ती है, कि जब कोई देश तो पुछे ना ये कौन सी नीते कर रहे है, जहन